नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। हिमालयी राज्यों में स्वास्थ्य पर सबसे कम खर्च करने वाला राज्य है उत्तराखंड। पंजाब रोडवेज के अस्थायी कर्मचारियों का प्रदर्शन। कोरोना को लेकर भाजपा का प्रचार धाराशाही। और आखिर में हम बात करेंगे कोरोना अपडेट की। देश में करीब साढ़े तीन महीने बाद चालीस हजार से कम नए मामले दर्ज। पहाड़ी राज्य उत्तराखंड ने स्वास्थ्य पर खर्च के मामले में अन्य हिमालयी राज्यों के मुकाबले अपने हाथ बांधे हुए हैं। हाल ही में एसडीसी यानी social development for community foundation के द्वारा किए गए अध्ययन में बताया गया है कि हिमालयी राज्यों की श्रेणी में उत्तराखंड सरकार के द्वारा जन स्वास्थ्य पर कुल राजस्व और कुल स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट का सबसे कम हिस्सा खर्च किया जाता है। प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष जन स्वास्थ्य व्यय में भी उत्तराखंड का हिमालय राज्यों में भी आखिरी स्थान था। उत्तराखंड हिमालयी राज्यों में न सिर्फ प्रति व्यक्ति सबसे कम धनराशि जन स्वास्थ्य पर खर्च करता है, बल्कि अन्य राज्यों की तुलना में कुल राजस्व खर्च यानी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कुल स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी जीएसडीपी का सबसे कम हिस्सा भी स्वास्थ्य सेवाओं पर खर्च करता है। अध्ययन में जन स्वास्थ्य पर किए जाने वाले खर्च के मामले में राज्य के प्रदर्शन को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के स्टेट फाइनेंस के आंकड़ों का विश्लेषण कर उजागर किया गया है। पंजाब के पीआरटीसी और पंजाब रोडवेज के सैकड़ों अनुबंधित और अस्थायी कर्मचारियों और ट्रकर्स संगठनों ने आज राज्य और केंद्र सरकार के खिलाफ अपनी मांगे रखते हुए प्रदर्शन किया। 28 जून को पंजाब रोडवेज ने अनुबंधित कर्मचारियों को पक्का करने की मांग के साथ तीन दिन के चक्का जाम का ऐलान किया था। वहीं ट्रकर संगठनों ने डीजल के बढ़ते दामों के खिलाफ प्रदर्शन किया। प्रदर्शन में पंजाब रोडवेज के अस्थायी कर्मचारियों के संगठन ने चार घंटे तक डिपो और बस स्टैंड को बंद रखा। यह प्रदर्शन सुबह आठ से दोपहर बारह बजे तक किया गया। बस सेवाएँ बंद रही तो प्राइवेट बस चलने लगी, मगर यात्रियों ने उनके द्वारा लिए जा रहे ज्यादा किराए की शिकायत की। प्रदर्शनकारी मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की मोती बाग आवास पर घेराव भी करेंगे। पंजाब बस यूनियन के राज्य अध्यक्ष बलजीत सिंह गिल ने मीडिया से कहा, हम तेरह से चौदह साल से काम कर रहे हैं, फिर भी हमें पक्का नहीं किया गया है। हमें कहा गया कि तीन साल के अंदर हमें पक्का कर दिया जाएगा, पर अभी तक कुछ नहीं हुआ है। अगले साल पंजाब में विधानसभा चुनाव होने को है। उसके मद्देनजर देखें तो यह पहली बार नहीं है जब रोडवेज कर्मचारियों ने प्रदर्शन किया।
पिछले कुछ महीनों में किसान आंदोलन के अलावा डीजल की कीमतों, अस्थायी कर्मचारियों की मांगों के साथ रोडवेज के कर्मचारियों ने कई बार विरोध प्रदर्शन किए हैं। अपने प्रचार तंत्र के जरिए भाजपा ने पूरे देश को यह बतलाने का प्रयास किया कि मोदी सरकार ने पूरी दुनिया की कोरोना के टीकों की जरूरतों को पूरा किया, मगर आज यह दावा पूरी तरह धाराशायी हो गया है। भूटान और श्रीलंका आज अपनी जरूरतों के लिए चीन का रुख कर रहे हैं और भारत ने दोनों देशों के साथ वादा खिलाफी की। अभिसार शर्मा news चक्र में पूछ रहे हैं कि भाजपा सरकार के सारा काम सिर्फ प्रचार पर क्यों चलता है।
अब मैं आपको बताता हूं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या कहा था। आपकी स्क्रीन पर दैनिक भास्कर की खबर, प्रधानमंत्री ने कहा वैक्सीन लगवाएं, अफवाहों पर ध्यान न दें, मेरी 100 साल की मां ने भी दोनों डोजेस लिए। बहुत ही खूबसूरत बात कही आपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, मगर आपको यह भी बताना होगा कि जो लोग अफवाह फैला रहे हैं उसको लेकर आप क्या कदम उठा रहे हैं, बताइए। क्या आपने रामदेव को लेकर कोई कदम उठाया? नहीं उठाया। और मैं आपसे समझना चाहता हूं आखिर क्यों, क्यों यह कदम नहीं उठाया गया है और आपके जो मंत्री हैं वो इस तरह के बयानात दे रहे हैं, इस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं। और हमने इन कार्यक्रमों के जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को वैक्सीन गुरु का रुतबा दिया था। क्यों? क्योंकि हमने भारतीय वोटर्स, भारत के भोले भाले वोटर्स को यह बतलाया था कि देखो किस तरह से भारत जो है वो दुनिया भर की वैक्सीन की जरूरतों को पूरा कर रहा था। यानी कि उस वक्त हमने ये प्लानिंग नहीं की थी कि देश के अंदर कितनी वैक्सीन्स की जरूरत पड़ेगी, तो हमने अपनी तरफ से कमिटमेंट कर दी। मगर बाद में जब कोरोना की दूसरी लहर आई और लाखों की तादाद में लोग मरे, तब इन्हें बात समझ आई। फिर ये लोगों ने क्या किया कि दूसरे देशों को जो उन्होंने कमिटमेंट की थी उसे तोड़ दिया। हम्म, मुझे लगा था आप सलमान खान बनेंगे और कहेंगे कि भाई एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी तो मैं अपने आप की भी नहीं सुनता, मगर नहीं, आपकी वजह से दो देश इस वक्त मुश्किल में हैं। मैं आपको बतलाना चाहता हूं दो देश कौन से हैं, एक भूटान, एक श्रीलंका। भूटान की खबर देखिए दोस्तों, Hit by India's vaccine export ban, Bhutan seeks help. आज की तारीख में एक छोटा सा देश भूटान पूरी दुनिया के सामने गिड़गिड़ा रहा है, मदद मांग रहा है। और क्यों तड़प रहा है मैं आपको बताता हूं, क्योंकि भारत ने अपनी तरफ से वैक्सीन्स मुहैया कराने की एक कमिटमेंट दी थी और उस कमिटमेंट से भारत पीछे हट गया है क्योंकि हमें अपनी जरूरत है। आज की तारीख में उनकी स्वास्थ्य मंत्री क्या कह रही हैं मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। हम दुनिया से अपील कर रहे हैं कि वो भूटान की मदद करें। उन्हें समझना होगा कि एक छोटे से देश होने के नाते हमारी क्या दिक्कतें हैं, एक छोटे देश होने के नाते हमारी कैसी स्वास्थ्य व्यवस्था है। ये कोई और नहीं बल्कि वहां की हेल्थ मिनिस्टर लियोनपो डिचिन वांगमो बोल रही हैं, वो गिड़गिड़ा रही हैं।
क्योंकि भारत में अपनी कमिटमेंट पूरी नहीं की। और बात यहां नहीं रुकती है, आपके सामने श्रीलंका की खबर। Sri Lanka has received 5 lakh doses of Sinopharm coronavirus vaccine donated by China as the nation faces severe shortage of vaccines amid a recent rise in infections. Sri Lanka is facing a shortage of vaccine after producer in neighboring India failed to provide the promised Oxford AstraZeneca vaccine stocks. The government on Tuesday agreed to buy 14 million doses of Sinopharm from China. मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में क्या कहा था? अब ये देश जो हैं वो चीन की गोद में जाकर बैठ रहे हैं, क्योंकि अब इन्होंने चीन से 14 मिलियन डोजेस सिनोफार्म का उन्होंने ऑर्डर प्लेस किया है, क्योंकि भारत ने यहां पर भी कमिटमेंट दी हुई थी और यहां पर भी उन्होंने अपनी कमिटमेंट पूरी नहीं की। तो आप बताइए कहां गया वैक्सीन गुरु? कहां गए वो दावे जिसमें हमने वैक्सीन गुरु के दावे किए थे? इस मुद्दे को लेकर मैं आपसे समझना चाहता हूं, किसकी जवाबदेही है बताइए ना। देश की इंटरनेशनल बेइज्जती हो रही है। हमने जिन लोगों को वादा किया था वो वादे हमने पूरे नहीं किए, तो अब इसकी जवाबदेही तय की जानी चाहिए या नहीं क्या तय की जानी चाहिए?
और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार यानी 29 जून को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में करीब साढ़े तीन महीने बाद कोरोना के चालीस हजार से कम यानी सैंतीस हजार पाँच सौ छाछठ नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा 24 घंटों में 907 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित छप्पन हजार नौ सौ चौरानवे मरीजों को ठीक किया गया और एक्टिव मामलों में बीस हजार तीन सौ पैंतीस मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ तीन लाख सोलह हजार आठ सौ संतानवे हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख संतानवे हजार छह सौ सैंतीस लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित छियानवे दशमलव आठ छह फीसदी यानी दो करोड़ तिरानवे लाख छाछठ हजार छह सौ एक मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव आठ दो फीसदी यानी पाँच लाख बावन हजार छह सौ उनसठ हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की बत्तीस करोड़ नब्बे लाख उनतीस हजार पाँच सौ दस डोज दी जा चुकी है, जिनमें से बावन लाख छिहत्तर हजार चार सौ संतावन वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।